लेकिन अब अच्छ से नहीं रही या फिर जल सी नहीं रही है आप आप कोशिश कर रहे तो भी ये वीडियो आपके लिए कि कैसे इसमें अग अच्छे से जल सकती है तो आप इस वीडियो को जरूर देखें तो देखिए अगर आपने बिलकुल एक नया चूला लिया है और उसमें आग नहीं जल रही है तो उसका जो सबसे पहला कारण है वो हो सकता है कि आपने जो एक लकड़ी या कोई स्टिक फसानी है और इसे आगे कर देना है ताकि आपका धुआ जो है वो ऊपर के और आ जाए और इसे अच्छे से हवा मिले अगर आप इसे खोल देगे तो यह अपने आप भी बंद हो जाता है तो इसमें लकड़ी फसाना जरूरी है या कोई स्टिक फसाना जरूरी है और टेड़ा करना ताकि आपका जो हवा है वो ठीक से आ जा सके दूसरा आपको अपनी पाइप को देखना है कि पाइप की डिरेक्शन है बाहर की वो ठीक होने चाहिए कहीं उसमें बारिश का पानी ना है तो इस वाज़े से भी आग बुच सकती आपकी जलेगी नहीं तो यह दो रिजन रहते हैं जो में रहते हैं और इसके इलावा अगर आपका चूला पुराना है और आग नहीं जल रही है तो सबसे पहले तो राक को बाहर निकाले ज्यादा राक होनी की वज़े से भी यह नहीं जलती है और दूसरा देखिए जो यह एक आप पाइप में जम जाती है ऐसे बिल्कुल पूरी पाइप में अब को मिल की बीच विच में जमी है तो हवा और धुआ ओपर नीचे नहीं निकल पाएगा तो आपकी याग नहीं जलेगे तो इसे साफ करना बहुत जरूरी है तो इसको निकालने का मैं एक सिंपल तरीका तो बताता हूं इसे बस ऐसे जाड़ो निकल जाए कि यह जादा मजबूत तो नहीं होता फिर जरूरत पड़ जाए तो थोड़ा आप कोई सर्या या किसी चीज से थोड़ा अच्छे से क्लिन जो सकते हैं इसके अंतर दिखाए यह दोस्तों इसके अंदर अभी भी काफी माल ह तो जब भी लगी आपको आग नहीं जल रही है तो अराग को अच्छे से निकाले और दूसरा इस पाइप को जरूर एक महीने या दो महीने में साफ करें तीसरा जो है पाइप की फिटिंग अच्छे से करें ताकि आपका जो बारिश का पानी है वह उसमें न जाए और अच सब्सक्राइब भी करें थैंक यू सो मच